पंडित रामकिष्णा महाराज सुना आपने सुना महाराज मेरे प्राण बजगए वो नहीं उससे पूरु क्या कहा कि ये सर्वप्रसम हमें मारने आये थे हाँ हाँ जी महाराज आप पर वैसे गुंगरु महादाई आपको ग्यात होना चाहे कि पंडित रामकृष्णा किसके लिए कार्य करते हैं जी आपके तो पंडित रामकृष्णा पर प्रहार करने कहार थिये हुआ कि आपने उन पर नहीं अफितु हम पर प्रहार किया है की नहीं जी पंडित रामकृष्णा अब बात आपकी समझ में आई जी माराज तो घुंगरु महाद है आपका समय समाप्त हो गया आपको अपना बाकी का जिवन कारावास में वितीत करना होगा ले जाए इने अरे मूर्खो तुम इधर उधर क्यों टैल रहे हो हम प्रतिछा जर्य रहे गुरुजी किसकी महराज के बुलावे की गुरुजी कल रात विजयनगर की जनता के समक्ष जो लज्जास पत तुन घटना घटी उसका दायट्व तो आपका है अननतालक्षमी आपकी बहन जो है प्यारी बहन गुरुजी प्यारी बहन भी बहगवान हम क्या होगा तदे हमारी समcketपörtरी प्यारी बहन अननतालक्षमी जी ब्राता श्रीầ तुम्हें क्या वो पंडित रामा किष्णा का साला, वो गधा, वो नालायक, वो मुल्क गुमिन दुल्लो ही मेरा था, ऐसा क्या निखाई दिया जो उसे भीवा करना चाहती वो हम आपको नहीं बता सकते क्यों? यदि हमने आपको बता दिया तो फिर आपको भी उससे प्रेम हो जाएगा अच्छा, नहीं शिफ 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 प्रेम हो जाएगा जी भ्याता श्रीए देखा भडू माला, देखा इस, देखा इस वीजे नेगर में मुखत दिखाने की योग्य नहीं रहे हूँ गुरुवर ही आपकी कर्मों का फल है वामी, हमें प्रतीत होता है आप पर किसी की कुद्रिष्टी पढ़ चुकी है हम अभी लाज मिर्च का धुआ लाते हैं और उससे आपकी कुद्रिष्टी उतार देते हैं नहीं, नहीं, बस, कोई अविश्चक्ता नहीं है वरुन वाला प्रणाम गुरुवर, महराज ने आपको स्मरण किया है इस बात का भायथा वही हुआ अब महराज को क्या उत्तर देंगे मरवा डाला अनंता लक्ष्मी महराज, महराज, हमारे लिए न्याए कीजे महराज आप हमारे गुरू है महराज हम आपके गुरू है महराज और आपके राज्चे में हमारे साथ ऐसा हो रहा है महराज शान्त हो जाए गुरुवर और शांदी पुर्वक हमें बताईए कि आपके साथ क्या न्याय हुआ है महराज, कल सारे विजे नगर के समक्ष हमारा वर्षो का सम्मान दोल में मिल गया महराज और इसका कारण है ये ये पंडित रामा कृष्णा महराज, इनके सालेक गुविंदुल्लू ने हमारी भोली-भाली बैना को बहला फुसा कर मंच पर ये सब करने के लिए बात देख किया महराज, इस शड्यंत्र में पंडित रामा कृष्णा का पूरा-पूरा सायोग है और हमारे श्चित को तभी शांती मिलेगी महराज, जब आप पंडित रामा कृष्णा और गुविंदुल्लू को कठोर दढ़ देंगे हाँ महराज, हमारी भोली-भाली बैना अन्यत्र लक्ष्मी, विजिनगर आये क्यो शांत हो जाए गुरुवर आप शांत हो जाए आपको न्याय अवश्य मिलेगा महामंद्री जी महराज गुविंदुलू और अन्यत्र लक्ष्मी को यहां राज दरबाद में प्रसूत किया जाए अज़ अन्यत्र लक्ष्मी भी यहां पर उपसित्थ होंगे जी महामंद्री जी जो अग्या महार इस पत्वाल जाओ और लेकर आओ गुरुवर आप यह अपना स्थान गैंड कर लीजी रामा इसे कहते हैं आगे कुवां पीछे खाई गुरुवर तो पूर्व से ही क्रोधित हैं अब महाराज ने भी न्याय करने की ठान ली है यह गुविन तो तुझे बरबाद किये बिना तेनाली नहीं जाएगा प्रणामा राज, प्रणाम, प्रणाम अननिल्क्ष्मी, इएए, जाप! इजहर, इजहर, आननेंसे चुश, याँ, याँ, याँ? स्मरवंड रहे, Comindullu जर यदि पुरे तुम्हारे मुख से हमारी वहना का नाम निखला तो यही भस्म कर देके अच्छा भस्म कर देगे, करके दिखाइए हम भी देखते हैं कईसे करते आफ देखिये chaarda-Devi हम आपसे नहीं गुविंदुल्लू से बारताल आप कर रहे हैं शान्त, शान्त हो जाएए आप सभी शान्त हो जाएए न्याए हम करने वाले है अनन्त लक्षमी हम आप से जानना चाहते हैं कि आप निकल मंच पर जो कुछ भी कहा या वो कहने के लिए आपको किसे ने प्रेरित किया था बताओ बेना, बताओ, बताओ जी महराज पंडित रामा कृष्णा जी ने सुना आपने महराज, सुन ली आपने महराज पंडित रामा कृष्णा माहराज मैंने तो नल दम्यांती के सम्भाद बोलने के लिए इन्हे प्रेडीट था मैंनों मन्त्री वर कोत्वाल जी सबको यह सम्भाद बोलने के लिए प्रेडेट किया था की के की executing हो मैं कल के नाठक में राज लिंदर बना था परन्तु पंडित रामा कृष्णा ने मुझे हारे रंग की पोशाग देती महराज। और हारे रंग की पोशाग... कोतवाल, शांत हो जाए कोतवाल... आपकी व्यथा हम बाद में सुनेंगे... पहरे हम न्याई करना चाहते हैं... अनदल अक्ष्मी, हम आपसे पूछना चाहते हैं... कल नल्दम्यंती के सम्मादों के अतिरिक्त आपने जो कुछ भी मंच पर कहा... वो कहने के लिए आपको किसी ने बाध्य किया थाज्या... पंडित रामा कृष्णा जी ने... नहीं... अपी तो हमारी हिर्दय ने हम गोविंदलू से प्रेम करते हैं... और उसी से विवाह करना चाहते हैं... अनदल लक्ष्मी, तुम घर जाओ, घर जाओ... क्या है माराज कि जब हम प्राते है घर से चड़े तो इससे जवर था... अनदलक्ष्मी, तुम आभी इसी समय निवास पर जाओ... जा... नहीं... नहीं गरूर... आपने हमसे न्याय मांगा था... न्याय तो आपका वश्य मिलेगा... आप कही नहीं जाएंगी अनदलक्ष्मी देवी... गोविंदलू... जी माराज... या आप भी अनदलक्ष्मी से प्रेम करते हैं... नहीं माराज... मैं तो बस अनदलक्ष्मी के साथ विवा करना चाहता हूँ... विवा करना काच काहूँ... आज तक एक फूटी कौडी भी नी कमाई... और विवा करने चले... गुरुवर... फुटी कौडी तो नहीं कमाई... परन्तु कासे का पात्र कमाया था... राम लिला में बंदर वनकर... अब ही कासे का पात्र हाथ में लेकर... बिक्षा मांग मांकर... हमारी बहना का जीवन निरवाग करोगे... नहीं गुरुवर... अभी तक मेरी दिक्षा पूर्ण नहीं होई ना... जब तक दिक्षा पूर्ण नहीं होगी... मैं बिक्षा मांगने की योग नहीं हूँ... ए इश्वर... हमने... पंडित रामा कृष्ण पर संधेय करके... अपना समय वेर्थ की... और हमारी इसी तूटी का लाव उठाकर... इस गुविंदुलू ने... हमारी भूली भाली बहना को... अपने प्रेम के जाल में पसगा लिया... आज हमें पूरु में गयात होता... के समस्या की जड़... पंडित रामा कृष्ण नहीं ये... अपने सुझ भी कैसे लिया... कि मेरी सुन्दर वहु के होते हुए... मेरा रामा... किसी दूसरी स्त्री पर... शिष्टी उठा कर देख सकता है... हमें सुन्दर का अमा आपने... हाँ... आपने सोच भी कैसे लिया... कि मेरे सामने सलोने... पाके नौजवन भाई के होते हुए... ये अनन्ता हमारे पदिसया करशित हो सकती है... इन्हें देखिए... इसे देखिए... तुमने से सुन्दर कह रही हो... मुझे क्या क्या रही है... यही तो हमसे सबसे बड़ी तूटी हो गई... अनेता, आज हमें ये दिन नहीं देखना पड़ता... महराज... हमारे तो बुद्धी विवेक कारे करना बंद कर दिया है... महराज, समझ मेंने आरा... क्या करें... महराज... आप ही बताएं, महाराज, क्या करना चाहिए, आप ही कुछ निर्ने दीजिए, महाराज, अबश, अनन्त लक्ष्मी, क्या आपको घर के कारे करना आता है, महाराज, हमारी प्यारी निर्न इतनी भोली है, कि उसे घर बैठकर खाना खाने के लावा और कुछ नहीं आता है, न्याय हो चुका है, अनन्त लक्ष्मी और गोविंद्लू, कल आप दोनों ने मंच पर जो कुछ भी कहा, जो कुछ भी किया, वो अनुचित था, हम जिस समाज में रहते हैं, उसकी कुछ मर्यादाएं होती है, और हमें उनका पालन करना चाहिए, तरन तो आप दोनों ने इन कि गुरुवर की शर्ष्टी पूर्टी विवा के पश्चाद, आप दोनों पुना अपने गाउं चले जाएंगे गोविन लो, आप अपनी दिक्षा पूर्ण की, इसके पश्चाद हम देखेंगे, दूर रहकर भी यदि आप दोनों में वही प्रेम बना रहता है, तो हम समझ जाएंगे कि ये प्रेम है, यो आवस्ता का कोई आकरशन नहीं है, और ऐसा होने पर, हम स्वयम, आप दोनों का विवा हमारे राज दर्वार में धूम धाम से कराएंगे. पर्णुब दोमिन लो, ये हमारा आदेश है, और इसका पालन किया जाए. महराज की जैओ, महराज की जैओ, महराज की जैओ. बहुत सही नहाए क्या महराज, धन्यवाद. पंदित रामा कृष्णा, तुम हमारी कुंड़नी के पाप ग्रय हो, जो हमारा चीवु दूशित करते रहोगे, तुम्हारा उपाय करना ही होगा, अन्त लक्ष्मी के समस्या तो हल हो गई, अब तुम्हारी करनी होगी महराज, हम आपको एक बहुती महत्वफून बात बताना चाहते हैं, जिसका सीधा संबंध आपसे हैं, आप इतनी महत्वफून हैं, गुरुआ? जी महराज, तो पही है क्या वाक्त? ए बाच्टू! रामा, गुरुबर तेरी चुगली करने वाले हैं! महराज, वो बात हम आपको एक आंत में बताना चाहते हैं, परन्तु हाँ, ये पंडित रामा कृष्ण करहना अनिवारे हैं, गुरुआ इस समय तो हमें एक अत्यंत महत्वफून कार्य पून करना हैं, तो आपकी ये महत्वफून बात जो है, वो आपके शस्टी पूर्टी के ऑखकी बिवा के पश्चात हम सुनेखा, परन्तु महराज, भुरुअर, आजी सवा यही समाप होती, है पारच क्रिश्न दे दे उराइगी… हाँ, पारच क्रिश्न दे उराइगी… पारन्तु, है महाराज महाराज आपने कस्ट क्यों किया आपने हमें सूचित कर दिया होता हम आजाते हैं आपके पास राज कुमारी जी हम आपसे कुछ बात करना चाहते हैं हम भी महाराज परन्दू पहले हम कहेंगे क्योंकि हमने कहा था कि हम बात करना चाहते हैं कहिए महाराज महाराज, हम भी आपको बालक नहीं, आपी तो पुरिश की भांदी देखते हैं देखे, आप हमें टोकिये मन, हमारी बात को बूर्ण हो जाने दिजिए जो आग्या महाराज हमें गयात है, हमें गयात है आपके जिदे में हमारे लिए क्या भावना है ईश्वर ने हमारी सुन ली, आप समझ के परन्तु, राजकुमारी जी तर्टी एक कारियो और क्रिया का अपना एक दिर्धारिक समय होता है परन्तु, महाराज हमें टोकिये मन, हमारी बात को फूर्ण हो जाने दिजिए राजकुमारी जी, हम आपको बचन देने हैं कि उचित समय पर हम आपके विताश्य से इस विशे में पात करेंगे सच्ची? सच्ची कहरे परन्तु आपको भी एक बचन देना होगा महाराज, आपके लिए तो हम अपना पूरा जीवन दे सकते हैं उसकी आवश्यक्ता नहीं होगी कि वन बचन दीजी है कि जब तक हम स्वयम आपको उडिसा लेने नहीं आते तब तक आप यहां विजयनेगर में नहीं बता रहेंगे पराज कुमारी जी, बात को समझ हमारे इस प्रकार मिलना अनुचित है आप उडिसा नरेश की पुत्री है आपकी गरी माँ आपका मान, आपका पग इन सब को समालिया हमें प्रसन्नता होगी जैसा आपका आदेश महाराज धन्यवार, हमने समस्त्र प्रपंद कर दिया है और हम चाहते हैं कि आप अभी इसी समय तोडिसा के लिए रवाना हो जाए जो आग्या महाराज इसकी कोई आवश्यक्ता नहीं है श्रीगरपुना भेट होगी इसकी कोई आपका तोड़े आपका पर शुप जो आपका वाराण आपका रड़े मिलिए आपका यापका करें झाल और शुली दिसू हुचुचुचु, हुचु, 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 हुचु महाराज, महाराज यह नहीं हो सकता, महाराज स्वादामेनीदेवी, यह क्या कह रही हैं? कैसा अन्याए हो आय? महाराज, अजाना में हमारा नृत्तिय का आयोजन नहीं रखा गया तो यह अन्याए नहीं तो और क्या है? रज़ जढ परो हमसम्जे हमस्जे क्यासम्जे जड़ हमसम्जे हमसम्जे कुछ र्चाइन एक सक्वेड़ जयोग कि इस राजर थे डिवया जाजिए कर भी में कि अबड बेड़ एक द्रेज्टत ऐसे से सी लिज़ खुडार लिकर देश्टाहिक सब्सक्राइब करते तुम्हारा हूक लिए कि उसे हूवर है झाल झाल